Welcome Learners to Unacademy Computer Science YouTube Channel तो आप सोच रहे होंगी मेरे हातों में क्या है Unacademy Handle with Care तो ये कुछ चीज़ें मिली मुझे Unacademy से देखते हैं क्या है ठीक है तो Unacademy ने मुझे भेजा है Iconic Subscription का Printed Books तो आपको पता है कि Unacademy Iconic Subscription में क्या फाइदा है कि आपको printed books मिलते हैं जो आपके घड तक डेलिवर किये जाते हैं और iconic personal coach का benefit भी होता है और इसलिए मैं बोलते हूं कि आप iconic subscription दीजिए ताकि ये printed books आपको मिल सकें तो देखिए हर एक subject के printed books हैं जैसे digital logic and you can see the quality of content कि हर एक चीज़ बहुत ही अच्छे से डाग्राम के साथ इन्होंने बताया है digital logic का ये book अगर आप पढ़ लेते हैं तो आपको काफी help मिलेगी आपके gate exam के preparation में वैसे यहाँ पर operating system का book है ठीक है तो यह operating system का book भी अनकेडमी ने मुझे दिया डीवी एमस का book भी दिये तो यह पर chapter wise complete notes आपको मिलते हैं और solved examples भी होते हैं ताकि आप उन topic को समझ सकें किस तरीके की questions पूछे जा सकते है उस particular topic से और क्या क्या books दिये हैं जैसे मुझे कुछी books मिलें जैसे को आ computer organization architecture का book भी मुझे दिया गया है जो यह बहुत ही जादा difficult subject माला जाता है अच्छे अच्छे यहाँ पर you know concepts बताए गए हैं बहुत ही बैतरीन तरीके से जो important चीज़े हैं उसको note करके भी लिखा गया है कि note this is important point diagram के तुरूखार एक चीज़ को समझाए गया है और obviously बाते के quality notes की यही तो पहचान होती है कि उसमें diagram के notes हो standard books को standard books से बनाई गई है standard books में कितने सारे pages होते हैं पर यह आपके filtered notes हैं जो सिफ gate से relevant है और gate के लिए आपको बहुत help करेंगे बनाएगे इनको standard books से refer करके और यहाँ पर next है आपका बुक computer network की इतनी पतली बुक gate exam के आपने कभी देखी होगी तो देख लीजिए आनक आडमी आपको provide कर रहा है और next यहाँ पर है आपका programming and data structures तो यहाँ पर programming भी कवर होगी generally क्या करते है इसकी थोड़ी मोटी बुक है as compared to other subjects because obviously बात है कि और programming भी और data structure भी है तो थोड़ी तो मोटी होना बनता है ना तो इसमें भी programming पूरा cover करवाया गया है फिर उसके बड़ data structure cover करवाया गया है ठीक है और next है आपका theory of computation theory of computation की तो पतली book आपने Peter Lynch पढ़ा होगा पर उसमें कितनी चीज़ है relevant है और कितनी irrelevant है वह आप भी जानते होंगे यह completely relevant book है और according to gate syllabus आपका बना हुआ है और gate की हिसाब से questions important होते हैं सबका collection आपको यहाँ पे मिले गए in fact यहाँ पे chapter wise notes भी है last में हर एक chapter की summary भी दी गई है जैसे कि students को revise करने में बहुत help मिलेगा और short notes बनाने में भी help मिले है इनके से कि अगर आपके short notes में कोई point miss हो गया है तो आप उस summary को देख करके अपने short notes को complete कर सकते हैं the last is compiler design compiler design की book काफी पतली है अगर हम देख जाए तो compiler design में 171 pages है theory of competition में 245 pages है and programming data structure की सबसे मोटी book है जो मैं आपको बोल रही थी तो वो है 275 की computer network की book जो है वो है 195 pages का then koa की जो book है वो 248 pages की है dbms का जो book है वो आपका है 234 pages का and operating system का जो book है वो 260 pages का है and जो lastly यहाँ पर आपका book हो जाता है digital logic का तो यह आपका 202 pages का है तो कुल मिलाकर करके जो मुझे books मिले हैं वो मैं आपको देखा दू total कितने books मुझे मिले तो total मुझे 8 books मिले हैं यह gate CSIT के लिए मैं total 8 subjects पढ़ाती हूँ मैं engineering mathematics and general aptitude नहीं पढ़ाती तो an academy ने मुझे वो books नहीं दिये अब यह books मुझे क्यों मिले हैं कि मुझे an academy ने पढ़ने के लिए books भेजे हैं या फिर यह books क्यों भेजे हैं तो यह books इसलिए भेजे गए हैं ताकि मैं आपको यह बता सकूँ इन books को read करके इन books को check करके कि इनकी जो quality है वो आपके preparation के लिए बिलकुल match करता हैं मतलब कि आप बिलकुल बिना किसी tension के इन books को refer कर सकते हैं और इनसे पढ़ करके अपना gate exam निकाल सकते हैं तो अभी जाईए और unacademy का iconic subscription दीजिए ताकि आपको भी इस तरीके का box आए और आप भी unboxing करके एक वीडियो बना करके हमें भेजें और feedback दें कि आपको यह books कैसे लगे तो unacademy iconic subscription पे आज offer चल रहा है जो आपका कल तक valid यानिकी 4 अगस्त तक valid है इस offer के तहत आपको extra months offer मि मिलते है unacademy iconic subscription पे तो अगर आप get 2025 के preparation कर रहे हैं तो आप 6 month पे 2 months का जो extra offer चल रहा है total 8 months का उसे लीजिए जिसका cost है 8 months का 14999 जिसका original cost है 30,000 जो आज 15,000 मिल जाएगा अब इन 15,000 में आपको क्या मिलेगा आपको unacademy iconic subscription में सारे educator की live classes मिलती है structured batches मिलते है recorded videos, PDF notes, test series, doubt clearing session, printed books and personal coach customized doubt support यह सारे benefits आपको iconic subscription में मिलते हैं plus subscription में इन में से किया नहीं मिलता है तो printed books नहीं मिलता है personal coach नहीं मिलता है और customize doubt support नहीं मिलता है बाकि plus में आपको सारे batches मिलते हैं । में आपको lecture classes मिलती recorded videos मिलता है PDF notes मिलता है test series मिलता है सब कुछ मिलता structure batches सारे courses सब कुछ मिलते है पर plus में आपको यह books नहीं मिलेंगे personal course भी नहीं मिलेगा अगर आप gate 2025 की तयारी करें तो 8 months का 15,000 का ले लीजिए अगर आप gate 2026 की तयारी कर रहे हैं तो आप iconic subscription 18 months का लीजिए जो सिर्फ 18,000 का है 18 महेने का subscription 18,000 में और gate 2027 की preparation करने के लिए आप 24 plus 6 months का iconic लीजिए जो 30 months के duration का है और यानि कि 12 साल का subscription जो आपको सिर्फ 24,000 में पढ़ता है और यह मैं iconic subscription की बात कर रही हूं तो जल्दे से use कीजिए referral code hello001 ताकि आपको on academy पे यह discount मिल सके जो सिर्फ 4th august यानि कल तक valid है thank you so much and let's crack it